रिस्तो की लकवी रहें तोड़ी नहीं जाती हैं जब खुद की आँखें दुखती हैं तो फोड़ी नहीं जाती हैं नमस्कार आपके साथ मैं हूं रितिक सभीता स्वागत है आपका SPN 9 नूज में दर्शकों मद्ध प्रदेश की राजनिती में लगातार उथल पुथल देखने को मिल रही है एक तरफ देखा जाए तो कॉंग्रिस पार्टी के बड़े निता कमलनाथ ज्योती रादत सिंधिया के लिए कॉंग्रिस के दर्वाजे बंद कर चुके हैं तो वहीं देखा जाए तो शिवराज सिंग चोहान कहीं न कहीं ज्योती राजित सिंधिया की तारीफ करते हो नजर आ रही हैं ज्योती रादत सिंधिया वही है जो मद्ध प्रदेश की राजनिती में तमाम बर्ग के बोट बेंक को सादने का हमेशा से ए ही प्रियास करते आए हैं, चाहे वो आदिवासी बर्ग हो, चाहे राचपूर समाज हो, चाहे पंडिस समाज हो, चाहे मोधी समाज हो, है या फिर सिंधिया ठाकूर समाज। लगातार देखा गया है, कि यहाँ पर कहीं ना कहीं सिंधिया ने हर एक बर्ग के लोगों को तवके के लोगों को जो है साथ में देखा है एक बार तो ऐसा भी हुआ था कि जोती राधित सिंधिया एक आदिवासी परिवार में रुक भी गए थे आदिवासी परिवार में रुख गय थे रैली के दोरान और आदिवासियों से बातचीत भी की थी लेकिन इस बार कमलनात का साथ कौन देगा क्योंकि पिछली बार देखा गया कि कमलनात के साथ सिंधिया खड़े थे दोनों लोगों ने मिलकर खूब जम कर परचार किया और च सभाचुनाव होने हैं तो कैसे कमलनात आदिवासी बोट बैंकों को जुटा पाएंगे कैसे कमलनात अकेले तमाम बर्ग के लोगों को जोड़ पाएंगे क्यों क्योंकि लगातर कमलनात ने ये भी कह दिया कि सिंधिया कोई तोप नहीं है ये कहा जा रहा था कि जोती राध सिंधिया ने साफ थौर पर भारत जोड़ यात्रा की तारीफ कर लिती राहुल गांधी की तारीफ की थी लेकिन जिस तरीके से यहां पर बयान बाजी शुरू रूप्ट जिस तरीके से सुप्रिया स्रीनेत ने जो ligeा पर जो मेरा जोच में पोर बजो पर सव प्रविल करेंगे या फिर आने वाले वक्त में कॉंग्रिस पार्टी जीत जाएगी लेकिन एक और पार्टी एंट्री कर चुकिए दोस्तों उसका नाम है अर्विंद केजिरिवाल की पार्टी यानि की आम आदमी पार्टी आम आदमी पार्टी मद्ध्रदेस में प्रिवेश कर चुकी है तो देखना यह होगा कि बीजेपी की सेंदमारी होती है या फिर कॉंग्रिस की सेंदमारी होती है और इस वार जो है विधान सभाचुनाव में कौन जीत कर आता है आज किस खास रिपोर्ट में वस इतना ही देखते रहिए SPN 9 News